आज इंटरनेट पर बहुत सारे क्रिएटर्स बहुत ही ज़्यादा वैल्यूएबल और अच्छा कंटेंट बना रहे हैं। उनमें से ही एक हैं रवि भाई। इनका Instagram पर एक पेज है जिसका नाम है mindset reading और उनके तीन लाख फॉलोअर्स होने वाले हैं। वो बुक की लर्निंग्स भी बताते हैं और ये भी बताते हैं कि किस इंसान को किस तरह की Books पढ़नी चाहिए। तो ये पेज आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल हो सकता है। और अगर आपने कंटेंट बनाना शुरू किया है या फिर बनाने की सोच रहे हैं तो ये एपिसोड आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है, क्योंकि इसमें हमने content creation के बारे में भी बहुत ही ज़्यादा डिटेल में बात की है। तो रवि भाई, कैसे हो आप?
बहुत अच्छा उम्मीद भाई। First of all thank you so much आपके पॉडकास्ट पे इनवाइट करने के लिए मुझे, और काफ़ी एक्साइटेड हूँ Books के टॉक के लिए और जैसा आपने मेंशन किया ग्रोथ के लिए, uh, क्योंकि काफ़ी बहुत ज़्यादा लोगों के क्वेश्चंस भी आते हैं, तो I am sure कि आपके इस पॉडकास्ट से लोगों को हेल्प भी हो जाएगी कैसे ग्रोथ करना है, प्लस ऑफ कोर्स Books के बारे में भी बात करने वाले हैं। तो yeah I am very excited about it and thank you so much again for inviting on billionaires mindset.
Thank you thank you. तो रवि भाई, मैं सबसे पहले ये पूछना चाहता हूँ कि आपकी सेल्फ हेल्प बुक से इंट्रोडक्शन कब हुआ, कब आपने इनके बारे में जाना और कब आपने पढ़ना शुरू किया?
वैसे तो uh, पहले मैं सेल्फ हेल्प books के उतना मैं पढ़ता नहीं था, मतलब उतना क्या मैं पढ़ता ही नहीं था पहले। कॉलेज की Books ही थी जो मैं पढ़ता था कॉलेज में अपने। तो uh, मैं डिप्लोमा में था एंड uh, मुझे वन ईयर का मुझे गैप लग गया था, आप बोल सकते हो। फिर वहाँ से वन ईयर का गैप में uh, अगर मतलब बहुत लोग रिलेट करते होंगे जिनको गैप लगा होगा, कुछ करने को रहता नहीं है, पूरा एक साल आपका वो घर पे आप <laughs> बैठे रहते हो। और फिर तो उस वक्त में मेरे जो बड़े भाई हैं उन्होंने एक बुक घर पे मतलब ऐसा ऑर्डर किए थे I think, तो वो बुक मैंने देखी और उस टाइम पे कुछ करने को ऐसा रहता नहीं था, बस YouTube पे वीडियोस देखना और कुछ यहाँ वहाँ हो गया दोस्तों के साथ आना जाना बाहर। तो वो बुक मैंने दिख वो बुक मेरे लैपटॉप के बाजू में रखी थी और बुक का नाम था थिंक एंड, मतलब कि वो जो Napoleon हिल की book grow grow rich, think and grow rich, और वो मेरी one of the favourite books भी है इस टाइम पे।
Grow rich.
थिंक एंड ग्रो रिच वहाँ पे थी और फिर मुझे उस जो टाइटल था बुक का मैंने वो पढ़ा एंड then फिर उठाया और फिर पढ़ना स्टार्ट कर दिया। और फिर वो जैसे कि मैंने पढ़ना स्टार्ट किया स्टार्ट किया काफ़ी बहुत ज़्यादा वो लगा, मतलब अंदर से अरे यार ये काफ़ी सही चीज़ है, क्योंकि उसमें बहुत सारी चीज़ें बताई गई हैं सबकॉन्शियस माइंड के बारे में, मैनिफेस्टेशन, अफर्मेशंस, सिक्स सेंस के बारे में, और बहुत सारी चीज़ें बताई गई हैं। और वो सब चीज़ को मैं ऑलरेडी मैं YouTube वीडियोस हो, हो गया वहाँ वहाँ मैं देखता था, बट इतने डीप में और इतने अच्छे एक्सप्लेनेशन में मैं कहीं पढ़ा नहीं था। तो वहाँ से मेरा काफ़ी इंटरेस्ट आ गया Books को लेकर के।
और फिर व- और एक साल का जो गैप था, उस गैप में मैंने बहुत सारी Books डिस्कवर की आगे चल के। और मैंने अमेज़ोन पे या हो गया या इंटरनेट पे आप बोल सकते हो काफ़ी सर्च किया, और फिर बहुत सारे Books के बारे में जाना। और वो टाइम Books के खरीदने के पैसे भी नहीं रहते थे, तो मैं सेव कर लेता था Books. बट आज तो खरीद सकते हैं, तो वो हिसाब से मेरे मतलब वहाँ से वो फर्स्ट बुक से मेरा जो है इंट्रोडक्शन, जैसा आप बोल रहे हो, वहाँ से स्टार्ट हुआ पढ़ने का इंटरेस्ट।
तो काफ़ी लोग मुझसे ही, मतलब किसी से भी, आपसे भी पूछते होंगे ये सवाल कि हमें ऑडियो बुक सुननी चाहिए या फिर फिज़िकल बुक पढ़नी चाहिए। तो हमेशा लोगों के लिए ये रिकमेंडेशन मेरा रहेगा और आपका भी रहेगा मेरे हिसाब से कि फ़िज़िकल बुक पढ़ना ज़्यादा बेटर है, क्योंकि उसमें आपको इतनी सारी चीज़ें, इतनी सारी डिटेल्स पता चलती हैं। और जब आप खुद पढ़ते हो ना बुक को, तो आप किस तरीके से उसको ग्रास्प कर रहे हो वो अलग ही एक्सपीरियंस होता है और वो चीज़ आपको ऑडियो बुक में नहीं मिल सकती।
एग्जैक्टली। हम्म, एग्जैक्टली सही बोल रहे हो आप। ऑडियो Books में दोनों के एडवांटेज हैं, प्लस मैं प्रीफर अभी तो प्रीफर करता हूँ हार्ड कॉपी सी, पेपर बैक कॉपी सी, जो फीलिंग्स होती है, प्लस और कुछ कुछ Books के साथ अटैचमेंट आपका ऐसा हो हो जाता है, खासकर मेरा तो अभी। लेकिन ऑडियो Books के भी आपके अलग एडवांटेज हैं। टाइमिंग को लेकर के होता है, और का और काफ़ी बहुत लोग बिजी, जो लोग ज़्यादा करके होते हैं अपने लाइफ में बहुत बिजी होते हैं, जिनका कॉर्पोरेट जॉब्स वगैरह होते हैं और जिनके पास टाइम नहीं एक्चुअली, तो उनके लिए ऑडियो Books मतलब सही होती है।
हम्म।
तो उनके पास कुछ चांस भी नहीं है ना आज, जैसा ऐसे जैसा हम लोग बोले अगर पेपर बैग्स आप पढ़ो, तो उनको पेपर बैग्स में क्या होता है कि एक जगह, एक शांत जगह पे बैठ के उनको पढ़ना होता है, plus no page by page turn कर करके उसको कर, ये करना होता है। टाइम कंज्यूमिंग भी है, इसके लिए वो काफ़ी प्रेफर करते हैं कि ऑडियो Books. और अगर आप मुझसे पूछो तो मैं तो <laughs> पेपर बैग्स का फ़ैन हूँ। इसके लिए आप देख सकते हो सब मेरे पास पेपर बैग्स Books ही हैं। ऑडियो Books भी मैं कभी कभी मतलब ट्राई कर करता हूँ, ऐसी बात नहीं है, ट्राई भी करता हूँ और पसंद भी है, लेकिन ज़्यादा करके पेपर बैग्स पसंद है।
हाँ, अगर देखो टाइम नहीं है तो ऑडियो Books बेस्ट चीज़ है, और अगर टाइम है आपके पास थोड़ा भी तो आपको फिज़िकल बुक ही पढ़नी चाहिए, वो ज़्यादा बेटर है।
हम्म। एग्जैक्टली। हाँ, फिजिकल बुक्स में आपका अटै हाँ अटैचमेंट हो जाता है, प्लस फिजिकल बुक्स में देखो आप अ, एक वो चीज़ होती है ना, जब आप हाथ में लेकर के कुछ आप आपके सामने जो चीज़ कुछ होती है, आप जब देखते हो उसको, तो आप जो है जल्दी से जल्दी आप उसको ना अपने अंदर जो स्टोर जो होता है, आप बहुत जल्दी से आप उसको ले सकते हो, रेदर देन कि आप ऑडियो बुक सुन रहे हो और साइमल्टेनियसली आप बहुत काम करते रहते हो ना।
तो आ, हम्म बोलिए बोलिए।
अगर आप समझ लो ऑडियो बुक सुन रहे हो, तो आप और भी कुछ चीज़ें देखते होगे और भी कुछ अलग से चीज़ों को ऑब्जर्व करते होगे, तो आपका ना जो वो एक होता है पूरा कंसंट्रेशन जो है, जैसा आप बोल सकते हो कि पूरा कंसंट्रेशन उसके ऊपर मतलब रहेगा नहीं।
और अगर आप फिजिकल बुक पढ़ रहे हो तो आप आप देख भी रहे हो, प्लस प्लस आप पूरी तरह से कनेक्टेड हो उस चीज़ को लेकर के, आप सोच भी रहे हो, आप इमेजिन भी कर रहे हो जो जो आप स्टोरी पढ़ रहे हो या जिस ऑथर के बारे में आप उनके लाइफ के बारे में पढ़ रहे हो, आप पूरी तरह से ना कॉन्सेंट्रेटेड रहते हो उस चीज़ को लेकर के। तो मेरे ख्याल से पेपर बैग्स पढ़ना तो मतलब काफ़ी ज़्यादा एडवांटेज है।
हाँ, करेक्ट करेक्ट।
हम्म।
तो अभी तक आपने कितनी Books पढ़ी हैं टोटल लगभग?
ये तो अ, मतलब वन फिफ्टी के अराउंड होएगा I think. One fifty अभी अभी तो काउंट करना मेरे ख्याल से मैंने वो वो अभी काउंट आप आप कर भी नहीं सकते अगर आप Books पढ़ते आ रहे हो पढ़ते आ रहे हो तो मेरे ख्याल से वन फिफ्टी प्लस अराउंड होएगा ऐसा कुछ। कभी पीडीएफ Books भी होती हैं, ऑडियो Books भी इंक्लूडेड हैं, ज़्यादा करके पेपर बैग्स Books हैं। तो आप समझ मतलब वही नंबर है वन फिफ्टी प्लस के अराउंड वही।
ओके, और ये कितना टाइम हो गया लगभग आप तो आपको पढ़ते हुए?
अ, मुझे अ, हो गया है सिक्स टू सेवन इयर्स आप बोल सकते हो।
काफ़ी सही।
तो जब मैं कॉलेज में जब मैं डिप्लोमा में था, मैंने वहाँ से स्टार्ट करना शुरू किया था टू थाउजेंड फिफ्टीन और या सिक्सटीन से।
आपको जो आइडिया आया Instagram पेज बनाने का, वो कैसे और कब आया था?
हाँ तो Instagram बनाने का जो ये जो आइडिया था तो काफ़ी इंटरेस्टिंग था और काफ़ी मतलब अनएक्सपेक्टेड था आप बोल सकते हो। अ, एक दिन ऐसे जैसे मैं आपको बताया, अ, मैं घर पर ही था और कोविड का पीरियड था। तो कोविड में तो सब लोग, आधे से ज़्यादा पॉपुलेशन सब लोग घर पर ही थे। तो Books ऑलरेडी हम पढ़ते ही थे, मे- मेरी आदत तो पहले से बनी ही थी Books पढ़ने की। एंड then फिर मैंने अ, कुछ लोगों को देखा Instagram पे अपनी Books के बारे में लोग अपना जो है नज़रिया रख रहे थे Instagram के थ्रू, अपनी स्टोरी बता रहे थे, Books के रिव्यू दे रहे थे, बुक्सटाग्रामर्स आप बोल सकते हो। तो वो टाइम पर काफ़ी कम लोग थे लेकिन थे, जितने भी थे थे अच्छे खासे थे। तो मैं अ, उनको देखा, चेक किया एंड then फिर मैंने जब वो देखा तो मैं बोला यार हम भी घर पर ही टाइम पे है और अ, म- मैं भी काफ़ी पहले से Books पढ़ते आ रहा हूँ, तो जो भी कुछ सीख रहा हूँ ये सब ऑफ कोर्स ये लोगों के सामने रखना भी चाहिए। और कोविड के टाइम था तो घर पर ही थे, <laughs> ऐसा कुछ करने को था नहीं। तो फिर मैंने उसी रात पे पेज को सेटअप कर लिया and then mindset reading जो है नाम र- अ, सोच लिया था कि थोड़ा सा रिसर्च किया उसके बारे में, क्योंकि मेरा IT IT का ये जो मैंने पूरी पढ़ाई IT में ही की है, तो उस सब चीज़ को लेकर के भी काफ़ी मैं कॉन्शियस रहता हूँ। तो नाम सोचा एंड then उसके बाद ने सुबह अ, रात को सो गया एंड then फिर सुबह से जैसे ही हुई सुबह, फिर उसके बाद मैंने पूरा रिसर्च करना स्टार्ट कर दिया, क्या क्या पोस्ट करना है, कैसे क्या करना है। फिर जो भी Books में पढ़ता था वो सब शेयर करने लग गया। Then फिर वहाँ से स्टार्ट हो गया करना।
आपका मोटिवेशन ये था कि लोगों के साथ नॉलेज शेयर करें और ख़ुद की भी मतलब एक ऑडियंस बेस बनाएं, यही था, करेक्ट?
हाँ एग्जैक्टली यही था। स्टार्टिंग में तो ऑडियंस बेस का रहना ऐसा कुछ दिमाग में था नहीं मे- मे- मेरे अ, कि ऐसी ऑडियंस रहनी चाहिए। स्टार्टिंग में मेरा मोटिव यही था कि म, अ, जो मैं पढ़ रहा हूँ चीज़ें, जो मैं Books, जो अलग अलग Books Books क्योंकि काफ़ी मैं रिसर्च करता था तो बहुत ऐसी Books आती थी ना जो लोगों के सामने आनी आ, आ नहीं पाती थी। बेसिकली जो अभी बेस्ट सेलर्स Books हैं वो सब लोग शेयर करते हैं। और काफ़ी मेरे पास ऐसी Books जो थी जो कि बहुत अंडर रेटेड थी, तो मैं सोचा था यार ये सब Books भी हैं तो ये भी Books आनी चाहिए लोगों के सामने। तो मैं मेरा मोटिव यही था कि भाई ये सब भी Books लोगों के सामने रखूं, इस सब के बारे में भी लोगों को बताऊं, कोट्स हैं जो लेसन्स हैं जैसा लोग कर रहे हैं वो भी मैं करूं ऐसा। और वो सब भी करने में फन था क्योंकि Books पढ़ना अच्छा लगता ही है। तो मतलब मोटिव स्टार्टिंग में तो यही था, बट अभी ऑडियंस बिल्ड हो गई है तो एक पर्सनल ब्रांडिंग वो सब वो सब की तरफ काफ़ी ये जा रहा है मेरा अभी।
तो इसको लेके आपके फ्यूचर प्लान्स क्या हैं अभी?
फ्यूचर प्लान्स तो यही है कि जो mindset reading का, का जो पर्सनल ब्रांड है इसको और बढ़ाना अलग प्लेटफॉर्म्स पे, जैसे अभी YouTube पे भी हम लोग आ गए हैं। मतलब मैं भी और YouTube पे वीडियोस डाल रहा हूँ तो वहाँ पे भी एक पर्सनल ब्रांडिंग है कि वहाँ पे रहना आप अ, जब लोग फिजिकली देखते हैं आपको वीडियो के थ्रू तो काफ़ी मुझे लगता है जो विजुअल इंटरेक्शन है वो काफ़ी अच्छा रहता है वीडियो के थ्रू। तो उससे ज़्यादा और लोग कुछ समझ सकते हैं, जो आप अपनी बात पहुंचाना चाहते चाहते हैं वो अच्छे तरीके से पहुंचा सकते हैं विजुअल कंटेंट के थ्रू, वीडियो कंटेंट के थ्रू। तो वो इसके लिए मैं YouTube पे भी जा रहा हूँ और प्लस Twitter पे भी है। तो फ्यूचर प्लान यही है कि अलग अलग प्लेटफॉर्म पे ये अवेलेबल रहूँ और स्टार्ट और प्लान है कि अपना एक पॉडकास्ट भी रहे जैसा आप कर रहे हो, और ये भी फ्यूचर प्लान है। एंड then फिर देखेंगे आगे चलते चलते धीरे धीरे चीज़ें चेंजेस हो अ, हो रही हैं, देख रहा हूँ, वैसे वैसे अपने आप को मोल्ड करते जाऊँगा, वैसे वैसे फिर ग्रोथ होती जाएगी।
और YouTube पे आना मेरे हिसाब से ज़रूरी भी है क्योंकि ये आपको एक रिवॉर्ड भी देता है मॉनेटरी एस्पेक्ट्स में, तो उससे हम अपने फाइनेंशियल कंडीशंस को अच्छा भी रख सकते हैं और साथ ही साथ लोगों तक इम्पोर्टेंट मैसेजेस भी पहुंचा सकते हैं।
हम्म। हाँ, YouTube YouTube पे एक्चुअली ये है ना कि काफ़ी ज़्यादा फ्रेंड्स भी है जो कि Books में काफ़ी अच्छा कर रहे हैं मेरे अ, तो उनसे कभी भी मिलना होता है तो वो सजेस्ट करते हैं मुझे। और काफ़ी पहले से सजेस्ट किए थे कि भाई तू Instagram पे तो अच्छा कर रहा है बट तुझे YouTube पे भी आना चाहिए, क्योंकि उनका YouTube पे काफ़ी अच्छी खासी मतलब ऑडियंस है, बहुत ज़्यादा ऑडियंस है। तो वो काफ़ी मुझे सजेस्ट करते हैं कि देख तू YouTube पे भी आ और तुझे कुछ गाइडेंस वगैरह चाहिए तो हम लोग हैं, ये है वो है, हम लोग हेल्प कर सकते हैं आपको आगे आगे बढ़ने में, लेकिन YouTube पे रहना बहुत ज़रूरी है टाइम पे, तो तुझे आना चाहिए। तुम तो मुझे लगा कि काफ़ी सोचा उसके बारे में मैं, क्योंकि कैमरा प्रेस ऐसा you know किस कैमरे के सामने आकर के बोलना स्टार्टिंग में, फिर वो सब मैं सोचता था काफ़ी कैसे होगा, कैसे कर नहीं पाऊंगा, क्या करना पड़ेगा, क्या बोलना पड़ेगा।
बट जैसे स्टार्ट किया तो वो सब स्टार्ट होते गया धीरे धीरे से, और फिर अभी तो मतलब सीख ही रहा हूँ और काफ़ी ज़्यादा थोड़ा कॉन्फिडेंट भी हो गया हूँ, कैसे बोलना है क्या करना है, तो ये सब चीज़ें अभी ठीक चल रही हैं। तो यूट्यूब पे आना मतलब ठीक है, आना चाहिए लोगों को यूट्यूब पे। एक ही प्लेटफॉर्म पे मतलब रहना नहीं चाहिए अभी अभी तो मेरे ख्याल से काफ़ी ज़्यादा प्लेटफॉर्म पे अगर आप हो तो ठीक है।
क्योंकि हमें पता भी नहीं है कि किस प्लेटफॉर्म पे हमारा कंटेंट ज़्यादा देखा जा सकता है आगे फ्यूचर में।
हम्म। हम्म। राइट।
क्योंकि जब मैंने अपना पॉडकास्ट शुरू किया था तो कुछ सेलेक्टिव प्लेटफॉर्म्स पर अवेलेबल था। फिर धीरे धीरे जब डिस्ट्रीब्यूशन बढ़ा तो उसमें विंक म्यूज़िक और गाना जैसे ऐप्स भी आए। तो फिर आज की डेट में लगभग ज़्यादातर जो मेरी मेजर ऑडियंस है वो विंक म्यूज़िक से आती है।
हम्म।
तो आपको कभी पता नहीं होता कि कौन सा प्लेटफॉर्म आपके लिए अच्छा है।
अच्छा।
अगर आप कंटेंट बना रहे हो तो मुझे लगता है कि आप जितने ज़्यादा प्लेटफॉर्म्स पर हो सके शेयर करो और उस पर आप अलग अलग ट्राई करो चीज़ें कैसे कर सकते हैं इस प्लेटफॉर्म पर ग्रो।
हम्म।
और वहाँ पर हो सकता है कोई ऐसा प्लेटफॉर्म हो जिसको आपने भले ही बाद में चूज़ किया हो, लेकिन मैक्सिमम ग्रोथ आपकी उससे आ सकती है। तो कोई भी प्लेटफॉर्म को छोड़ो मत।
हाँ एग्जैक्टली। अगर आप और मेहनत करना चाहते हो थोड़ा सा, है नो, तो आप तो आपको रहना चाहिए तीन चार जो भी प्लेटफॉर्म्स है, जो मेजर प्लेटफॉर्म्स हैं, जैसे कि Instagram हो गया, Twitter हो गया, YouTube हो गया, और भी जो एक दो है, बट ये जो तीन चार जो मैं नाम ले रहा हूँ इस पे आपको रहना चाहिए। अपलोड मतलब कंटेंट इस पे आपका भी होना चाहिए, बहुत ज़रूरी है।
कंटेंट जो लोग बनाना चाहते हैं, जो लोग शुरू करना चाहते हैं एज अ कंटेंट क्रिएटर अपना करियर, तो उनके लिए कुछ सजेशंस आप अभी देना चाहते हो जो लोग शुरू कर रहे हैं सिर्फ?
हम्म। अच्छा, तो सेल्फ हेल्प के यानी कि जो अ, जो लोग किताबें पढ़ते हैं उन उनके लिए, या फिर
आ, किसी भी तरह से, किसी भी तरह, किसी भी नीच में हो वो लोग।
तो तो जो लोग शुरू करना चाहते हैं तो ऑफ कोर्स, क्योंकि जो देखो जो अगर इंटरेस्ट है, जो काफ़ी लोग को आप सुने होंगे सब बोलते हैं इंटरेस्ट इंटरेस्ट होना चाहिए लोगों का शुरू करने से पहले, तो वो सही ही है, क्योंकि अगर आपका इंटरेस्ट रहा नहीं तो आप छोड़ दोगे। अगर आप अंदर से आप नहीं चाहते हो, जैसे मेरे अ, अगर मेरा केस लो आप, क्योंकि मुझे Books पढ़ना बहुत पसंद है, चीज़ें जानना बहुत पसंद है, एक्सप्लोर करना Books किताबों के थ्रू अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स को, तो मुझे वो काफ़ी अच्छा लगता है, तो बहुत पहले से पढ़ते भी आ रहा हूँ, तो मेरा एक बोल सकते हो कि एक इंटरेस्ट है और ये मैं करते चले जाऊंगा। अगर भले ही मेरा स- आप अगर Instagram पेज भी हट गया, यूट्यूब भी हट गया है जो भी स्टार्ट किया हूँ, या Twitter भी हट गया है, लेकिन फिर भी मैं Books पढ़ते ही रहूँगा। तो ये ऐसी ऐसी एक ये चीज़ है, चीज़ों को लॉन्ग टर्म के लिए लेके जाना चाहते हो तो इंटरेस्ट के पीछे आप मतलब जा सकते हो, इंटरेस्ट के जो आपका इंटरेस्ट है उसके ऊपर।
और मेरे हिसाब से अगर कंटेंट बना भी रहे हो तो कंसिस्टेंट बेसिस पे बनाना भी ज़रूरी है।
ये नहीं कि आज बना दिया और कुछ महीने तक बैठे हैं कुछ नहीं कर रहे हैं।
हाँ वो तो है। नहीं देखो, कंसिस्टेंसी हर प्लेटफॉर्म पे ना टाइम पे बहुत ज़रूरी है।
तो कंसिस्टेंसी भी।
कंसिस्टेंसी, जो मेरा पेज ग्रो हुआ है इस टाइम पे, वो मैं अकॉर्डिंगली ऐसा बोलो तो आप हर दिन पोस्ट करते ही आ रहा हूँ। और Instagram वो नोटिस करता है, अगर आप कुछ टाइम तक डालोगे फिर आप हट जाओगे ना, कंटेंट अपलोड अप करोगे और हट जाओगे, तो Instagram ना नोटिस करेगा आपको, बोलेगा यार ये तो एक दो दिन डालता है फिर इसके बाद you know हट जाए, ह- मतलब मतलब वो अपलोड नहीं करता है कंटेंट। तो फिर वो क्या है ना कि आपका बु- वो जो ना प्रमोट नहीं करेगा कंटेंट आपका, तो वो रोक देगा, क्योंकि उसको पता है कि यार ये तो एक दो दिन डाल रहा है, फिर क्या भरोसा कि हट ही जाए एकदम से, तो मैं इसको प्रमोट क्यों करूँ। हफ्ते में दो दिन भी अपलोड कर रहे हो, लेकिन वो दो दिन आपको प्रेजेंट रहना है, वो दो दिन भी आपको अपलोड करना है, मिस नहीं करना है, ऐसा है।
तो कंटेंट से आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कि हमें Books क्यों पढ़नी चाहिए, कोई भी एक इंसान है उसको किताबें क्यों पढ़नी चाहिए।
किताबें देखो, जो एक्सपीरियंस लोगों का होता है, फर्स्ट ऑफ ऑल ये तो यही है, जो ऑथर होते हैं वो अपने एक्सपीरियंस बुक के थ्रू शेयर करते हैं। और अब चाहे देख लो कोई भी कैटेगरी उठा लो, कोई भी फील्ड उठा लो, वो सब सब कुछ के ऊपर Books लिखी हुई हैं। और हर एक टॉपिक का, हर एक कैटेगरी के ऊपर एक बुक लिखी हुई है। तो बस एक ढूंढने की बात होती है, तो आपको मिल जाएगा वो। एक चीज़ तो ये हो गई, प्लस आपको सेल्फ ग्रोथ जो है वो आपका बहुत अच्छे से होएगा इसके अंदर। अगर आप किताबें पढ़ रहे हो तो आप मतलब बहुत एरिया, बहुत चीज़ को आप ना एक्सप्लोर कर सकते हो। अगर आप किताबों जो पढ़ना स्टार्ट करोगे, जब जानोगे इसके बारे में, तो आपकी जो नॉलेज बिल्ड होएगी वो आपकी हर जगह अप्लाई होएगी। जैसे कि मैं अभी किताबें पढ़ता हूँ, तो चाहे बिजनेस की हो गई, ये मेरे जो mindset reading का जो ब्रांड है उसके ऊपर मैं उसको अप्लाई करता हूँ, you know. तो ये सब चीज़ें हो गई। और जो आउटफील्ड हो गया, जो you know जो ऑफलाइन वाला जो लाइफ हो गया, तो वहाँ पर भी अप्लाई होती हैं। तो काफ़ी सारी चीज़ें जब आप पढ़ते हो तो जानते हो, तो लोगों का एक्सपीरियंस लोग उस बुक में शेयर करते हैं। काफ़ी लोग हो जो दस साल you know research करके Books लिखते हैं, बीस साल रिसर्च करके बुक लिखते हैं, और वो दो सौ तीन सौ पेजेस में अ, आपको मिलती हैं। Then फिर आप वो एक हफ्ते जो भी हो गया, एक महीने में आप पढ़ते हो, तो बहुत ज़्यादा नॉलेज होती है उसके अंदर। लोगों के जो एक्सपेरिमेंट रिसर्च होते हैं वो सब उसके अंदर डालते हैं। ये मुझे लगता है बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल चीज़ है, बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल चीज़ है। तो इस चीज़ को लेकर के मुझे I think लगता है कि किताबें पढ़ना बहुत ज़रूरी है। और आप देखोगे अ, अगर लोगों को किताबें क्यों पढ़नी चाहिए, तो आप आप देखो ना, मतलब कि अभी जो वर्ल्ड्स मोस्ट फेमस जो अ, अ, जो कंपनी है, जो you know Facebook को चाहे ले लो आप, टेस्ला को ले लो आप, माइक्रोसॉफ्ट को ले लो आप, ये सारे लोग के जो ये जो फाउंडर्स हैं वो सब किताबें रीड करते हैं। एलॉन मस्क को ले लो आप, you know, और जो भी जो भी लोग हैं, अ, मतलब सब लोग, आप भी देखो हो गया होगा, और हम हर जगह देखते भी हैं ये सारे लोग किताबें पढ़ते हैं।
तो कुछ तो रीज़न होगा ना कि लोग किताबें पढ़ते हैं जो इतने इतने बिलियन डॉलर्स की कंपनी बिल्ड कर चुके हैं और इतनी ज़्यादा सक्सेस है लोगों के पास। तो रीज़न क्या है, मतलब उसके पीछे क्या है? और ये लोग बहुत पहले से किताबें पढ़ते ही आ रहे हैं। अमेज़न के फाउंडर हैं, उन्होंने अमेज़न का जो कंपनी है वो Books से ही स्टार्ट किया था। फर्स्ट फर्स्ट जो उन्होंने स्टार्ट किया था तो Books बेचना ही स्टार्ट किया था, then वहाँ से उनका स्टार्ट हुआ था। फिर अभी आप देखते हो बहुत मतलब दुनिया की सारी तमाम चीज़ें अमेज़न पे अवेलेबल हैं। तो वो भी Books बहुत पहले से पढ़ते आ रहे हैं, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। तो ये जो रीज़न है या आप अ, एक मतलब आप मतलब पढ़नी ही चाहिए, कोई रीज़न नहीं होना चाहिए यार मैं क्यों पढ़ूँ किताबें। ये एग्जाम्पल्स जो आपके सामने आते हैं ना, इन लोगों की वजह से आपको किताबें पढ़नी चाहिए अगर आपको आगे बढ़ना है लाइफ में। तो किताबें तो बहुत ज़रूरी हैं, नॉलेज जो है लाइफ के बारे में, बिजनेस के बारे में, अगर आप आगे बढ़ना चाहते हो किसी भी फील्ड में तो किताबें पढ़ना ज़रूरी है आप।
अभी ये इंटरव्यू पूरा नहीं हुआ है, दूसरा पार्ट अगले हफ्ते आएगा, जिसमें हमने बात की है कि रवि भाई के कैसे गोल्स चेंज हुए Books पढ़ने के बाद और एक कंटेंट क्रिएटर कैसे अलग अलग जगहों से पैसे कमा सकता है। अगर आपको हमारा पॉडकास्ट पसंद आता है तो प्लीज़ हमें Apple Podcast और Spotify पर एक फाइव स्टार रेटिंग देना ना भूलें। और YouTube पर देखने वाले लोग प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इससे आप दूसरों को भी कुछ नया सीखने में मदद करेंगे और ख़ुद भी ग्रो हो पाएंगे। तो इस एपिसोड के लिए बस इतना ही। अगले हफ्ते फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और सीखते रहें।